तो आज हम पता है छट पूझा के लिए सुबह सुबह पाच बजे ही उड़ गए हैं और हो चुके हैं नहाद होकर तयार अब इससे पहले कि संद्राइज हो ना पूझा स्थान पर पहुचते हैं फटाफट और पजाए थंडियों में ना सुबह पाच बजे इतना ज्यादा अंधेरा होता है ऐसा लग रहा था रात के दो बज़ रहे हैं पूझा स्थान पर पहुचते से ना सबसे पहले मैंने और ममी ने पूझा की तयारिया स्टार्ट की अब थोड़ा थोड़ा उजाला होना तो स्टार्ट होई गया है लेकिन इससे पहले की संद्राइज होना थोड़ी सी चाय पी लेते हैं संद्राइज बहुत ही जदा प्यारा होने वाला है और मैं नहीं चाहती कि हमारा आज का संद्राइज मिस हो तो चलो फिर सबसे पहले ना सूर्य दय होने के बाद हम अर्ग देते हैं और फिर यहाँ पर मम्मी ने गन्ने को चीलना शुरू कर दिया है क्योंकि हमारे रात तो मम्मी जित्ते स्ट्रॉंग नहीं है ना इसलिए मम्मी हमें गन्ने को चील चील कर खाने के लिए दे रही है लेकिन ऐसा लग रहा है ना ये भी तोड़ते हुए मेरे दाथ तूटने वाले है